हेलो दोस्तों मैं सुरम मलिक आप सबीगा टोपिक स्टेडि में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज रिजिनिंग के वीडियो में हम देखने वाले हैं रिजिनिंग के कुछ प्रिवियसर के कोशन जो की आरपियाइप, SSC, JD हर्यान SSC के लिए बहुत इंपोर्टेंट रहने वाले हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा और देखे आरपियाप की एक्जाम डेट भी आ चुकी है और देखे दोस्तों मैं अनकेडमी की लर्निंग एप पड़ा रहा हूँ याप मैं बहुत सारी मैथ की वीडियो अपलोड की है अगर आपको वीडियो देखने हैं अनकेडमी का लर्निग आप टाउनलोड करके हैं आप इस वरमा लेक्साथ को आप मुझे पोलो कर सकते हैं और उन्हें भी वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को प्लीज एंड तक देखे गो और मैं आसा करता हूं कि आप वीडियो को लाइक से और जरूर करेगे यहाँ पे पहला कोशन है और आप साथ साथ में ट्राइ भी कर सकते हैं कि आप कितने कोशन सही कर पाते हैं यह मुझे लगता है 10-12 कोशन होगे आज के टेस्ट में आज की वीडियो में तो आप इसमें कितने सही कर पाते हैं उसको भी साथ साथ में आप टेस्ट कर सकते हैं वीडियो को रोब करके ट्राइ करते रहिए ठीक है चलिए पहला कोशन है दी गई अक्सर सरंकला में लूप्त पद ग्याद कीजिए तो यहां पे आपको बताना है कि यहां पे क्या हैगा तो सबसे पहले यह find out करने के लिए आपको पता हुनाचे कि इसमें पीछे स्रीज क्या चल रही है जो भी स्रीज पीछे चल रही होगी वही आपको आगे follow कर देनी है ठीक है तो यहां पे इसके लिए भी आपको यह पता हुनाचे कि alphabet के number क्या है ठीक है D कौन से number प्याता है के कौन से पाता है M कौन से पाता है मैंने आपको बताया कर याद है आपके बहुत अच्छी वात है अगर याद नहीं है तो A से M तक M के नीचे N और N से Z तक इस तरीके से लिख लीजे मुश्किल से मुश्किल आपकी 30 सेकिंड लगेगी जब भी आपका एक्जाम होता है त जहां पर देखे जो D है वो 4 नंबर पर आता है F आपका 6 नंबर पर आता है तो यहां से D से F पर आयेंगे तो प्लस 2 चलेगा फिर आपका Hir जो होता है वो 10 नमबर पे आता है 10 में प्लस 2 करेंगे 12 और 12 पे क्या आता है L तो यहां पे आपका L हो जाएगा ठीक है अगर मैं बात करूं यहां पे तो L यहां पे सुरूं में सिर्फ A option में है तो आपको पूरा का question करने की भी ज़रूरत नहीं है आपका option A right answer हो चुका है क्योंकि यहां पे आई नहीं आएगा एच नहीं आएगा और यह फिर आई नहीं आएगा. रूजरा फिर पर ट्राइ करके देख लेते हैं . देखे की आपका ग्यार्वे नंबर पर आता है और सोरी जी आपका दसने पे आता है तो यह क्या हो जाएगा minus 1 चल रहा है ठीक पिर faj list 1 करेंगे याables came पी升 जाएगा तो सब किया जी यहाँ पर दूसरे पर जी आजएग Goddess यहाँ bourne अब क्वालंग प्रेक्र लेते 2017 में हमने क्या करें, प्लस 3 हो जाएगा है न, 13 में प्लस 3 करेंगे, 16, 16 पे आपका P आता है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा P, प्लस 3 करिए, तो यहाँ पे बेसिकली चल क्या रहा है, मैं आपको समझा देता हूँ, प्लस 2, माइनस 1, प्लस 3, तो इस तरी की सीरीज चल रही है, तो अगर मैं V में प्लस 3 करूँगा, तो कितना आएगा, वी आपका 22 पे आता है, और प्लस 3 करें, 25 पर 25 पे आपका Y हो जाएगा, यानि कि LGY is the right answer, option A आपका right answer हो जाएगा, आपको सीरीज बतानी है, भाई देखें सीरीज को अगर मैं देखू, 30 से 760 आ गया है, चोथे नंबर पे जाती, यानि कि ठीक ठाक स्पीड से बढ़ रही है, जब भी थोड़ा स्पीड लगे आपको कि हाँ स्पीड से बढ़ रही है, तो कुछ ना कुछ multiply चलती है, multiply छोटे नंबर की हो सकती है, क्योंकि बढ़े नंबर की multiply तो बहुत स्पीड से इंक्रीज हो जाएगी, और increasing order में भी multiply हो सकती है, जैसे यहाँ पर 30 लिखा है, 62 लिखा है, तो यहाँ पर क्या situation बन सकती है, 30 की multiply 2 में करिया, तो 60, 60 में प्लस 2 कर दीज़े, तो 62, समझे आप इस चीज को, भाई 30 multiply 2 और प्लस 2 हमने कर दिया, तो 62, next हम करेंगे 189, 189 multiply, sorry, 189 बोलो, 62 multiply 3, 2 तो हो चुका न, 62 multiply 3 प्लस 3, तो 189 हो जाएगा, यानि कि यह कैसे बना, 62 multiply 3 प्लस 3, अब next आपको अगर देखना है, यह वाला जो बना है, तो 189 multiply 4 प्लस 4, तो 189 में हमने multiply क्या 4, प्लस 4, तो आपको कितना हो जाएगा यह, 760, ठीक है, तो आपको अब एक स्रीज पता चल गए, यहाँ पे multiply 2 प्लस 2 हो रहा था, multiply 3 प्लस 3 हो गया, multiply 4 प्लस 4 हो गया, अब next आपको 760 में, multiply 5 प्लस 5 करना है, ठीक है ना, तो 760 multiply 5 और प्लस 5, तो कितना हो जाएगा आपका, यह 3805 ठीक है, 3805, तो यही आपका रहतांसा बन जाएगा, तो option D is the right answer, समझ गया होंगे ना, बिल्कुल simple है, कोई मतलब hard नहीं था, बस थोड़ा सा आप अगर logically इस चीज़ को समझ जाते, पहली live से समझ में आ जाता है, कि क्या चल रहा होगा, फिर आगे तो आपको बस सीरीज को follow करते जाना है, और last आपने answer पे पहुंच जाना है, ठीक है, चल ये next question पे चलते हैं, देखे एक question ये भी है, ये भी आ चुका है आपका RPF के exam में, इसमें बोला जा रहा है, camera में सदेव क्या पाया जाता है, अगर मैं camera की बात करूँ, real मैं camera से निकाल दूँ, तो फिर भी वो camera रहेगा, ठीक है, photograph अगर एक साइड कर दिया जाए, तो तब भी वो camera ही रहेगा, flash अगर मैं हटा दू, तब भी वो camera ही रहेगा, बट अगर मैं camera से lens हटा दू, तो वो camera नहीं रहेगा, तो आपका option D हो जाएगा, आप खुद सोच के देखिए, अगर camera से reel निकाल दी जाती है, तब भी तो हम उसको camera ही बोल देंगे न, ठीक है, अगर आप camera से lens हटा दो, तो आप उसको एक डबा बोलेंगे, क्योंकि वो कुछ वर्क ही नहीं करेगा, वो कुछ photo नहीं देख सकता, click नहीं कर सकता, तो इसका मतलब lens भी important है, अब यहाँ पर कुछ चीज़े और भी आ सकती थी, अगर option हम बढ़ाएं, इन चारो option के according आपका answer D, मुझे लग रहा है, बाकी photographer अगर हटा देज़े, photographer कैमरे को थोड़े बना रहा है, वो तो photographer जो थे camera से photo click करवा रहा है, तो इसका मतलब आपका अगर इसको भी अटा दिया जाहे, तो तब भी वो camera ही रहेगा, flash को अगर हटा दिया जाये, तो तब भी वो camera ही रहेगा, because कहीं बार बिन फ्लेस के भी camera यूज़ाता है, बाट अगर lens ही नहीं रहेगा, तो camera नहीं रहेगा, तो option D is the right answer तो यह question number 3 था इसको मैंने आशा करते हूँ कि आपने answer दिया होगा next चलते हैं next आपका question number 4 when diagram से यह question भी already आ चुक है आर्पे आपके exam में तो यहाँ पर मुझे बताएगा सम्हू विद्यार्थी बच्चे पसू निमिन में से किस आकरती को सही रूप से निरूपित कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ sorry विद्यार्थी बच्चे और पसू तो इसमें पसू जो यह word है यह अलग है ठीक है न विद्यार्थी और बच्चो का relation है मतलब बच्चे जो होते हैं विद्यार्थी विद्यार्थी हो सकते हैं बट पसू का कोई भी इन दोनों से relation नहीं है तो आपको एक वेंड डाग्राम ऐसा देखना पड़ेगा जो इनसे अलग हो जो इनसे अलग हो यानि कि एक वेंड डाग्राम तो अलगी बन रहा होगा बिल्कुल और दो एक दूसरे से relate कर रहे होंगे क्योंकि बच्चे विद्यार्थी हो सकते हैं और सभी के सभी बच्चे भी विद्यार्थी नहीं हो सकते ये चीज भी confirm है न तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ ये तो option A नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर 100 किया जा रहा है चलो पसू तो अलग कर दिया बट सभी के सभी बच्चे विद्यार्थी बना रखे हैं तो सभी के सभी बच्चे विद्यार्थी भी नहीं हो सकते तो यह आपकर एक कलत हो जागा option अगर मैं B की बात करूँ तो यहाँ पर पसू अलग है और यह मानली जे विद्यार्थी है और कुछ विद्यार्थी बच्चे हैं या फिर हम बोल सकते हैं कुछ बच्चे विद्यार्थी हैं तो यहाँ पर यह वाली condition मुझे बिल्कुल ओके लग रही है बाकी इसके अगर मैं बात करूँ यह कभी नहीं हो सकता क्योंकि यह दोनों ही condition में कुछ हो गया है यानि कि विद्यार्थी को हमने बीच में ले लिया कुछ विद्यार्थी बच्चे हैं तो यह तो कभी नहीं हो सकता यह तीनों चीज को यह अलग कर रहा है तो यह भी कभी नहीं हो सकता तो option B is the right answer तो आशा करता हूँ कि आपको एक question भी समझ में आ गया होगा next question पे चलते हैं next आपका coding decoding से यहाँ पे दिया जा रहा है यह question भी आ चुका है किसी कूट भासा में C N T P को Q U O D लिखा जाए तो उसी कूट भासे में P G H K को किस परकार लिखा जाएगा तो यह अगर मैं बात करूँ C N T P तो यहाँ पे फिर वोई बात आगी न आपको इन सभी alphabet के number यादोने चीए C आपका आता है तीसरे पे अगर आपको यह पता है बाकी यह कुशन तो फिर भी easy है यहाँ पे plus 1 ही चल रहा है तो यहाँ पे अगर मैं plus 1 की बात करूँ तो वो चल रहा है आपका opposite में यानि कि जो last में है वो first में लिख जा गया है तो P में plus 1 करेंगे यानि कि next के आता है P से Q तो P 16 पे आता है Q 17 पे तो plus 1 चल रहा है तो यहाँ पे आपका T में फिर plus 1 करेंगे तो U और N में plus 1 तो O और C में plus 1 तो D उसी तरीके से आप P G H K में plus 1 करिए और वो भी करना कैसे है सबसे पहले K से next देखिए तो K से next आपका L आ जाएगा और L यहाँ पे A option में है अब आप इस A को 100% answer नहीं बोल सकते हैं क्योंकि A option यहाँ पे दे रखा है इन में से कोई नहीं तो आपको पूरा ही चेक करना पड़ेगा कि इन में से कौन सा सही होगा तो sorry यहाँ पे P G H की जो है इसमें मैंने K में पलस 1 किया तो L फिर H में पलस 1 किया तो I ठीक है तो next आपका I हो जाएगा L हो गया I हो गया फिर यहाँ पे G में पलस 1 तो H और P में पलस 1 तो Q तो यहाँने की option A right answer आपका हो जाएगा ठीक है तो इन से भी में पलस 1 करेंगे तो आपका यह वाला बन जाएगा और यही यहाँ पे सिरी चल रही थी ठीक है चलिए फिर next question पे चलते हैं आचा करते हूं कि आप इनको try भी करते हो चल रहे होगे साथ साथ में ठीक है चलिए next question पे चलते हैं next आपका question है कथन और निसकर से इसमें बोला जा रहा है परिक्सा में फेल होने का कारण ए नियमिता है कुछ नियमित विद्यारती परिक्सा में फेल होते हैं तो यहाँ पे देखिए परिक्सा में फेल होने का करण तो बता दिया गया ए नियमिता है और कुछ नियमिता कुछ नियमित विद्यारती परिक्सा में फेल होते हैं नियमित विद्यारती परिक्सा में फेल होते हैं तो यहाँ पे मैं निसकर्स में क्या क्या देख सकता हूँ निसकर्स दिया गया है सभी फेल होने वाले विद्यारती नियमित होते हैं यह तो बिल्कुल रोंग हो जाएगा, ठीक है न, पर यह तो गलत हो जाएगा न, क्योंकि कुछ नियमित विद्यार्ती जो परिक्सा में फेल होते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने बोल दिया सभी, तो यह आपका रोंग हो जाएगा, नेक्स्ट है, आपे बोला जा रहा है, सभी सफल होने वाले विद्यार्ती नियमित नहीं होते, तो यह वाली कंडिशन देखिए, अगर मैं इस वाली लाइन को पढ़ो, कुछ नियमित विद्यार्ती परिक्सा में फेल होते हैं, तो यह वाली कंडिशन मुझे कुछ लग रही सभी सफल होने वाले विद्यार्ती नियमित नहीं होते हैं, तो मतलब बोला जो यहीं जा रहा है अतलब विद्याड़ती नियमित विद्याड़ती प्रिक्सयां फेल होते होंगे तो second वाला right answer हो जाएगा आसा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा ठीक है चलिए next question पर चलते हैं देकिन next आपका question है इस type का भी question 100% एक आएगा आपका exam में यहां पर sorry दिया गया है यदि केला सेब है सेब अंगूर है अंगूर लीची है लीची सुपारी है सुपारी अमरूद है तो निमिल लिखित में सेब पीला फल कौन सा है तो पीला फल आपका केला होता है और यहां पर केले को क्या बूल लगा है केला सेब है तो यहां पर आपका यह सबसे पहला ही right answer हो ज अब केले को क्या बोला गया है तो सेब यहाप पर बोला गया है कि पीले फल को, पीला फल कौन सा होगा तो पीला फल आपका सेब हो जाएगा, ठीक है, तो आशा करता हूं कि आपको यह समझ भाया होगा, next question पर चलता है, देखें दोस्तो next question आपका blood relation से, इसमें बोला जा रहा है, c माता है a और b की, अगर c माता है a और b की, तो मैं एक ven diagram बना सकता हूँ, यह हो गया आपका c ठीक है, sorry इसको हम ऐसे बराते हैं यह हो गया c, और मैंने आपे लग दिया minus, क्योंकि यह माता है और यह a और b की माता है, तो a और यहाँ पर हो जाएगा b ठीक है, अब a और b का gender हमें define नहीं है, तो हम यहाँ पर कुछ नहीं बोल सकते हैं, कि यह male है और female है for next बोला जा रहा है, यदि c sorry, यदि d पिता है sorry, यार पती है यदि d पती है b का तो यहाँ पर यह b का पती हो जाएगा यानि कि यह d है यह हो जाएगा plus और यह हो जाएगा minus, यानि कि हमें पता चलिगा b female है तो यह c की बेटी है b, और यह इसका पती हो जाएगा यानि कि इनका बीच में क्या रिलेशन हो जाएगा पती पत्नी का, फिर यहाँ पर बोले जाएगा b का, तो c पती है b का तो c d की क्या लगती है, जो c हो d की क्या लगती है, तो c लो d की क्या लगेगी सास, तो यहाँ पर देख लिएगी चार option में सबसे पहले option सास है भई समझ गए न, यहाँ पर बोला c के दो बच्चे है a और b, यहाँ पर B का पती कौन है D अब पूचा है D, C से correlation क्या है, तो C जो है वो D की क्या लगती है, सास लगती है तो option is the right answer तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा next question पे चलते हैं next आपका question है, यह आपको बताना है finding the missing number, यह आपको number बताना है यह ओल लेडी पूचा जा चुका, और I think यह पहले भी में एक बार question आपको कराया है तो right answer बताना है, यह इसमें simple सा है यहाँ पे चल रहा है 8 दूनी 16 और 8 चोक 32 यानि कि 8 की एक बर 2 में की जा रही है और 8 की एक बर 4 में की जा रही है जब 2 में करते हैं तो यहाँ पे आता है और 4 में करते हैं बिल्कुल वैसे यहाँ पे करना है 9 दूनी 18 और 9 चोक 36 तो 10 दूनी 20 और 10 चोक 40 तो यहाँ पे 40 आ जाएगा सीधा सीधा सा question है तो समझ में तो बिल्कुल आई गया होगा आपको इस मतों कुछ समझाने वाली बात भी नहीं है बस यहाँ पे देखें इस type की question ही आएंगे इससे hard मुस्किल से ही पुछा जा सकता है और उनको आप कर भी सकते हैं यहाँ पे बस ध्यान इस चीज़ का रखेगा कि यह question जो होते हैं कई बार घुमा देते हैं तो घुमना नहीं है अगर आपको लग रहा है कि time ज़्यादा लगता है तो उस time पे उसको छोड़ दीज़े paper के end में दीज़ेगा ठीक है अगर question हो जाए एकदम से मुस्किल से मुस्किल 10 या 15 second देखिए try मार के क्यूंकि एकदम catch कर जाता है कई बार और कई बार क्या होता है दो तीर मिनट आप खरच कर देते हैं वो तो time waste हो जाता है कई बार आप पे question आते वे भी छोड़ देते हैं फिर last में जब time नहीं बचता तो ऐसा आपको नहीं करना है ठीक है चलिए next question पर चलते हैं यहाँ पर देखे next question को देखते हैं अगर मैं next question की बात करो आपको यह निकालना है अब जहां तक 99% chances है क्योंकि यह बड़ी संख्या लिखे नीचे की side तो यह इनका multiply होके ही लिखा गया होगा ठीक है इनकी multiply होके इनकी multiply होके तो एक बड़ ट्राइ भी कर लेते हैं अगर 18 की मैं 6 में फिर 3 में करूँ तो 324 आएगा करके देख लेना 15 की 5 में फिर 4 में करूँ तो यह अब 300 आएगा अब आपको यह निकालना है पानसो 28 का यहाँ पर क्या आएगा किस चीज में multiply करूँ मैं यह 11 की 8 में करूँ 88 तो 88 में किस की multiply करूँ की 588 बन जाए तो आपको क्या करना है 500 चोर यह 528 बन जाए 528 को 88 से डिवाइड कर दीजे ठीक है तो कितनी बार जाएगा यह 6 टाइम जाएगा तो यहाँ पर 6 आजाएगा तो इस तरीके से इन question को करना है समझे होंगे आप इन दोनों की multiply की 528 से मैंने डिवाइड कर दिया और आपका यह वाली संखे निकल के आगे 6 ठीक है चलिए next question पर चलते है देखे next आपका question है इसमें बुलगा यदि अंग्रेजी वर्माला को विप्रीत करम में लिखा जाए तो बताए 11 अकसर के 22 साथवा अकसर कोईम से होगा तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लिख लेना होगा यदि अंग्रेजी वर्माला को विप्रीत में लिखा जाए यानि कि विप्रीत में कैसे हो जगा जैड वाई ठीक है एकस डबलो वी यू टी एस ठीक है आर क्यू और आपका पी ओ एन मतलब इतना है लिख लेते हैं क्योंकि ग्यारा तक ही बात की गही है ना तो जैड वाई एकस डबलो वी यू टी एस आर क्यू पी ओ उल्टा आपने लिख लिया यहाँ पर बोला जा रहा है यदि अंग्रेजी वर माला को विप्रीत करब में लिखा जाए तो बते ग्यारवे अकसर का साथवा तो ग्यारवे अकसर पहले कौन सा होगा यह देख लीजे काउंट करके तो ग्यारवा आपका हो जगा वन टू त्री तो यह आपका दाया हो जाएगा यह बापका बाया हो जाएगा यानि कि यह राइट साइड हो जाएगा लेट साइड हो जाएगा तो फिर उल्टा काउंट करिए साथ ठीक है तो यहाँ पर अगर मैं साथ काउंट करूंगा तो यह कौन सा हो जाएगा यह हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो यहाँ पर W आपका राइटांस हो जाएगा ठीक है तो option A राइटांस हो गया question में कुछ नहीं था बस आपको यह देखना था कि इन्होंने बोला क्या क्या है जो इन्होंने बोला है उसके according work कर दीजे बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा यहाँ पर बोला सबसे पहले अंग्रेजी वर माला को विप्रीद करम में लिखिये तो मैंने विप्रीद करम में लिख दिया फिर बोला तो बताए 11 अकसर के 22 साथ वा तो सबसे पहले आपने 11 बाइज देखा है फिर आपका याज की वीडियो में इतना ही होगा और आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी तो लाइक सेर करते रहा करें ठीक है यहां पर लिखा ए जैड बी तो ए जैड बी और तो c y d में आपको क्या करना है देखिए a से अगर मैं c की बात करूं यहां पर next फिर उसी तरीकी से बता होगे तो पहले चल रहा होगा तो a में अगर मैं प्लस 2 कर दूं तो c बन रहा होगा ठीक है और z में अगर मैं माइनस 1 कर दूं तो y होगा फिर b में प्लस 2 कर दूं तो d हो जाएगा यह निकि प्लस 2 माइनस 1 तो बिल्कुल इसी तरीकी से आप करेंगे तो यहां पर देखिए जो है e x f में आपको बताना है तो e में से अगर मैं प्लस 2 कर दूं तो क्या हो जाएगा जी हो जाएगा जी हो जाएगा जी तो आपका क्या हो जाएगा H तो GWH राइट आइट अजएगा तो GWH आपका कुन सो हो गया यह हो गया आपका option A GWH तो A is the right answer तो ढिक है नेक्सत अगर मैं इसकी बात करो तो मतली उपकाई और जलना, तो देखें मतली से आपकी उबकाय आती है तो जलने से क्या होता है तो जलने से आपकी तवुज्था जुलस जाती है ठीके तो यहाँ पर आपको क्या होता है अraciónलोगी का यह लास्ट वाला कोश्ष नाइगा तो इसको बते हिए concept अगर आप थोड़ा सा note कर पाएं तो यहाँ पे चल रहा है जैसे 12 लिखा है ठीक है 12 में यहाँ पे 35 बटे 3 की multiply की गई है ठीक है तो आप इसको क्या करेंगे 3 चोक 12 और 4 में multiply करेंगे 35 की तो अपका कितना होज़ागा 140 ठीक है तो इस तरीके से आपको यहाँ करना है तो 156 में अगर multiply करेंगे आप 35 बटे 3 की तो करिये कितना आएगा 820 आएगा ठीक है ना 820 आनी क्यों प्षान है यह राइट आंसर हो जाएगा तीन पंजे 15 और आपकी 35 में बटे तीन तो आप इसकी multiply करेंगे 35 में तो आपका 820 आएगा तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा तो दोस्तो आज की वीडियो में था इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसकी लिंक नीचे description box में है, आप इसको like भी कर सकते हैं, और अपने दोस्तों को share करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि RPF की अब मैं बहुत सारी वीडियो अप्लोड करने वाला हूं, जिससे आपकी बहुत सारी help मिलने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को देखते रहा करें, share करते रहा करें, और चल को subscribe करके bell icon को जरूर ओन कर ले, ताकि आपके पास सारी वीडियो के notification पहुँचते रहें, तो आशा करता हूं कि आपने वीडियो को like share कर दिया होगा, फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में, वीडियो को देखने बहुत बहुत दिने वाद आपका दिन सुबहूं,